सबसे पहले कॉरोना नमस्ते अगर कॉरोना नमस्ते करोगे तो वायरास आपके पास आए ग़ए नहीं जहां तक नमबर्स का सवाल है अभी भी इंडिया में 0.1 per million population को इंफेक्शन हो रहा है अमेरिका में 5 per million को है चाइना में 50 per million को था इटली को 250 पर मिलियन के अंदर में था तो इसका मतलब है अभी भी हमारे देश के अंदर में community spread नहीं हुआ है जब तक community spread नहीं होता है तब तक हम stage 2 में हैं या तो primary cases हो रहे हैं या secondary cases हो रहे हैं और हर case का हम contact ढूल पा रहे हैं तो उस situation के अंदर में हमारी precautions बाकी countries की precautions से different होंगी death तो होंगी क्योंकि हर death का जो rate है वो 3% है भारत में 80 cases हो गए हैं अगर 100 के अंदर में 3 लोगों की death होनी है तो 2 लोगों की death 80 के अंदर में एक normal death है हम इसको panic नहीं बोलेंगे अगर हम देखेंगे तो हमारे यहां पे 23 cases चार तारीक को आये थे इसका जो doubling time है वो 7.1 days है उसके साफ से जो next peak आना था चार तारीक के बात में वो 10 और 13 के बीच में आना था और वो आया तो यह normal doubling time है यानि कि अब जो next peak आयेगा वो 16 और 19 तारीक के बीच में आयेगा वो भी normal होगा लेकिन अगर doubling time एक दिन का हो जाए यानि कि आज 30 हैं कल 60 हो जाए एक दिन में 30 cases नहीं आ जाए तब हमें लगता है कि community spread तो नहीं हो रहा उस situation में हमारी सारी strategy हमारा जो risk assessment है वो सरकार की तरफ से फिर चेंज हो जाता है डरना अच्छी बात है पैनिक नहीं एक simple line का message है कि अगर आपको बुखार और खांसी है अपने डॉक्टर से बात कर लें fever and खांसी याद रखिए अगर आपको सिर्फ खांसी है तो pollution खांसी के साथ में जुकाम है तो allergy जुकाम और खांसी के साथ में आपको बुखार है तो flu अगर आपको गले में खाराशा और बुखार है तो bacterial infection लेकिन अगर आपको खांसी के साथ बुखार है और सांस फूल रहा है तो ये करोना के लक्षन हो सकते हैं इसके अलावा किसी को भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है जिनको खांसी और बुखार है अपने डॉक्टर से बात करें और surgical mask को पहन ले ताकि उससे किसी दूसरे को खत्रा ना हो आपका डॉक्टर डिसाइड करेगा कि ऐसा तो नहीं है कि ये flu के early election हो कल तक आपको जुकाम चालो हो जाए तो इसलिए आज की date में आपकी responsibility यहीं बनती है या तो सरकार के number पे dial करें या अपने local doctor से बात करें कि मैं क्या करूँ doctor के पास rush करने की ज़रूरत नहीं है अभी community spread नहीं हुआ है तो अभी हम mitigation exercises पे नहीं है अभी हम recommend नहीं करेंगे कि non essential surgeries को बंद कर दो non doctor के पास मत जाओ essential नहीं है तो market में मत जाओ essential नहीं है तो अभी तो सिरफ एक ही चीज है और वो essential commodities act और साथ में national disaster act और साथ में जो है हमारा epidemic disease act enact हो गया है कि कोई भी आदमी अगर खांसी के साथ में अगर उसको बुखार है और वो public place में जाता है और अपने date में तो public places में आप जाके सवाल पूछें भी किसी को भी खांसी के साथ बुखा रहा है तो हाथ खड़ा करें उसको आप वो मास पहने ने तो वो वहां से चला जाए तो आम जनता के अंदर में अगर हम यह बोलें आज जो है बाहर निकलना बंद कर दो घर में रहे दो अभी वो stage नहीं आई है वो stage जब आएगी जब community spread हो जाएगा जब कि सारी एक तरीके से करफी हो जाता है तो आज की date में करफी वाली stage नहीं है हाँ जिन लोगों की उमर 50 साल से जादा है जिनको diabetes है हाट के patients हैं उन लोगों को definitely ध्यान रखना है अपना कि वो public के अंदर में ना जाएं क्योंकि अगर कोई भी आदमी अगर उनको करणा हो जाए तो mortality के chances बढ़ जाते हैं आज मुझे एक surgeon का phone आया था कि 60 साल से उपर के लोगों की बाइपास surgery जो essential नहीं है करूं के नहीं करूं उसके साथ में कारण यह है कि उन लोगों को अगर वो करोना लेके आ गए किसी कारण वस्थे आज की दिद में asymptomatic हैं तो सारे hospital के अंदर में कर देंगे यास ऐसे लोगों को देने की बाद के इसको किस नहीं के रिक्षिक इस वकत में एक panic reaction है हर आदमी हर कुछ try करता है कोई संतों के पास जाएगा कोई याड़ूफूस करेगा कोई यग्य करेगा तो हर आदमी अपनी opinion लेकर आता है यह सब लोगों को अपनी opinion करें लेकिन अगर आप क्लेम करते हो कि इससे करोणा ठीक हो जाएगा तो वो हमारे भारत के अंदर में crime है magical remedies act के अंदर में वो crime हो जाता है उसके लिए आपको proof करना पड़ेगा और अगर आप यह proof कर सकते हो कि गोम मुत्र से करोणा ठीक हो सकता है तो इमीजेटली आपको nobel prize मिलने की सिफारिश करनी चाहिए और मिलना चाहिए क्योंकि आज की डेट में nobel prize committee यह देख रही है कि कोई फिए सी इंवेंशन आजाया जुसे करना ठीक हो जाया हम इसको nobel prize बाटे तो जवाब देतो दिया है एंग इससे इससे आऑन आपको जाया है मुस्ट को जाया हम इसको nobel prize बाते एंटसों जाब डेतो दिया है प्रुम्स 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 प्रुम on 4th and the next spurte came after 7 days which was expected so doubling time in india is 7 days which is normal if the doubling time becomes 1 that means today there are 100 tomorrow 200 day after tomorrow 400 that means community spread has come then we start mitigating exercises it's like a turbo and you so at this moment we take precautions and the only one precaution is if you have cough and fever don't ignore it specifically if you have a history of contact with a person who has recently traveled from outside. Sir, you know, what can people do, sir? Is there any specific do's and don'ts? Yes, absolutely. If you have cough, it's pollution. Just hydrate your mouth. If it's cough and cold, it's an allergy. No precautions are required. If it's cough, cold and fever, it's a stuffy nose. It's flu, you need to take precautions because flu also will stay for seven days. If it is sore throat, that means if you are having pain in the throat with fever, you need antibiotic, it's a bacterial infection. But if you have fever with cough and breathlessness, don't ignore it at this particular moment because it can rapidly lead to oxygen-dependent and you may end up in a ventilator. So don't ignore fever with cough and breathless in today's state. Inform your doctor. Your doctor will decide what to do. Don't rush to your doctor. Make a video call and ask him, what should I do? Sir, what do you say about death? Because people, when you know, people are thinking about that because of Corona. Chita, normal mortality is 0.6 in South Korea. Average, word mortality is 3.4. The mortality outside Wuhan was 0.1. In India, the mortality is 2 out of 80 cases, which is as per international standards. Both the cases have comorbid conditions. So the message which goes is that if you are 60-plus in India, make sure that your blood sugar is controlled. Make sure your blood pressure is controlled. Make sure your heart failure is controlled. Make sure that you have taken a flu and pneumonia vaccine. And you do not expose yourself to even smaller public meetings. Do not allow anybody with cough and fever to come in front of you. So these are the basic precautions that have to be taken by 60-plus people. Sir, you know, as parallel, we can see that, you know, and numbers of, what can I say, idea and numbers of remedies coming from that. If you want to get rid of that Corona, do this, do this. One of the Hindu Mahasrava president, Chakpani Maharaj, organized a Gaum Uthra party, sir. Is it beneficiary, sir? How do you see this, a Gaum Uthra? See, let's talk about panic reaction. So we need to create fear, but not panic. So when there is a panic, everybody will come forward and say, let me try a ujha, let me try unconventional methods. Can I drink Gaum Uthra? Can I drink my own Uthra? Can I have a jhara, jhara fuz? Can I go a puja? Every person, when it's panic, will start looking for alternatives. And their mind becomes suggestive for that. But at this moment, there is no evidence, no scientific evidence. They are not approved, none of them. And yes, if some of them can claim it and prove it, he should immediately be nominated for Nobel Prize because Nobel Prize committee is looking for cure of Corona. So any claim, absolutely no. But suggestions, individual suggestions, yes. People who believe in Gaum Uthra, let them drink it. But that doesn't mean they can say that everybody should drink it.